जय हिंद दोस्तों, आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम weekly current affairs को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम 21 अक्टूबर से 27 अक्टूबर 2024 तक के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? आंसर हो जाएगा इसका विजया राहाटकर को। तो विजया राहाटकर राष्ट्रीय महिला आयोग की नई अध्यक्ष नियुक्त की गई हैं। उन्होंने रेखा शर्मा का स्थान लिया है। उनका कार्यकाल होगा तीन साल का और अब उन्हें केंद्रीय राज्य मंत्री का दर्जा दिया जाएगा। दोस्तों, बात करते हैं नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की। तो इसकी स्थापना 31 जनवरी उन्नीस सौ बानबे को की गई थी और यह महिलाओं के लिए कार्य करने वाली एक संस्था है। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष कौन थी, तो उनका नाम था जयंती पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, women's T twenty world cup 2024 किसने जीता है? आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड। तो न्यूजीलैंड ने दक्षिण अफ्रीका को हरा करके पहली बार women's T twenty world cup का खिताब जीता है। जो 2024 का women's T twenty world cup था, यह संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया गया था। तो इसको किसने जीता है याद रखिएगा, न्यूजीलैंड ने जीता है। तो न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका को 32 रन से हरा करके यह खिताब अपने नाम किया है। प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड मिला है न्यूजीलैंड की अमेलिया केर को और इन्होंने ही सबसे अधिक विकेट लिए हैं इस पूरे टूर्नामेंट में। इन्होंने 15 विकेट हासिल किए हैं। सबसे ज्यादा रन बनाए हैं लॉरा वोलवार्ट ने, जो कि दक्षिण अफ्रीका की हैं। दोस्तों, अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि women's T twenty world cup का खिताब सबसे अधिक बार किसने जीता है, तो वो जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया ने 6 बार इस खिताब को जीता है, 2023 में, 20 में, 18 में, इसके अलावा 14, 12 और 10 में। इंग्लैंड ने एक बार और वेस्ट इंडीज ने भी एक बार इस खिताब को जीता है। अगला क्वेश्चन है, रोसिटा मिलेसी को 2024 का नानसेन शरणार्थी पुरस्कार प्रदान किया गया है। उनका संबंध किस देश से है? तो उनका संबंध है ब्राजील से। तो दोस्तों, ब्राजील की सिस्टर नन है जिनका नाम है रोसिटा मिलेसी, तो उन्हें 2024 का नानसेन शरणार्थी पुरस्कार प्रदान किया गया है और यह सम्मान उन्हें ब्राजील में शरणार्थियों की मदद करने के लिए प्रदान किया गया है। बात करें अगर हम नानसेन शरणार्थी पुरस्कार की, तो यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी यानी यूएनएचसीआर के द्वारा। तो यह पुरस्कार ऐसे व्यक्ति या संगठन को दिया जाता है जो शरणार्थियों की मदद करते हैं। इस पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। 2023 का पुरस्कार दिया गया था अब्दुल्लाही मीरे को। अगला क्वेश्चन है, 50 अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो उनका नाम है बाला देवी। तो भारतीय महिला फुटबॉलर हैं बाला देवी। तो उन्होंने अपने इंटरनेशनल कैरियर में 50 गोल कर लिए हैं। तो इस प्रकार से वो इंटरनेशनल कैरियर में 50 गोल करने वाली पहली भारतीय महिला फुटबॉलर बनी है। याद रखिएगा कि उन्हें गोल मशीन के नाम से भी जाना जाता है।
बात हुई है फुटबॉल की, तो फुटबॉल से रिलेटेड कप और ट्रॉफियां कौन कौन सी होती हैं इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो Rovers cup, Santosh trophy, Subroto cup, Durand cup और आशुतोष कप, इसके अलावा मर्केटा कप, ये सभी फुटबॉल से रिलेटेड हैं। अगला क्वेश्चन है, आईआईटी मद्रास के द्वारा कहां वैश्विक अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा दुबई में। तो दोस्तों दुबई यूएई में आईआईटी मद्रास के द्वारा अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान और नवाचार केंद्र स्थापित किया जाएगा और यह केंद्र 2025 तक शुरू हो सकता है। तो यहाँ पर रिसर्च और इनोवेशन का कार्य किया जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में एनआईआरएफ रैंकिंग 2024 को जारी किया गया था, तो उसमें आईआईटी मद्रास भारत का सर्वश्रेष्ठ संस्थान रहा है। डीआरडीओ और आईआईटी दिल्ली के द्वारा अभी हाल ही में अभेद नाम का एक बुलेट प्रूफ जैकेट बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एस गोपाल कृष्णन अभी हाल ही में एसएससी के नए अध्यक्ष बने हैं। उन्होंने राकेश रंजन का स्थान लिया है। एस गोपाल कृष्णन की बात करें तो वह उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। एसएससी की स्थापना हुई थी 4 नवंबर 1975 को। इसका उद्देश्य ग्रुप सी और ग्रुप बी के पदों के लिए जो कर्मचारी हैं उनकी भर्ती करना। अगला क्वेश्चन है, प्रभाकर राघवन किस ग्लोबल कंपनी के नए चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर यानी सीटीओ बने हैं? आंसर हो जाएगा गूगल। तो गूगल के नए सीटीओ कौन बने हैं? प्रभाकर राघवन। उन्होंने निक फॉक्स का स्थान लिया है। दोस्तों प्रभाकर राघवन ने इससे पहले याहू में काम किया है। इसके अलावा वो गूगल ऐप्स और गूगल क्लाउड के उपाध्यक्ष के रूप में भी काम कर चुके हैं। गूगल की बात करें तो इसकी स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानबे को की गई थी। इसके संस्थापक हैं लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया अमेरिका में और इसके वर्तमान में सीईओ हैं सुंदर पिचाई। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने स्वावलंबन शक्ति अभ्यास का आयोजन कहाँ किया है? आंसर हो जाएगा झांसी में। तो अभी हाल ही में इंडियन आर्मी के द्वारा स्वावलंबन शक्ति अभ्यास का आयोजन झांसी के पास जो बबीना फील्ड फायरिंग रेंज है वहां पर किया है। तो भारतीय सेना की जो सुदर्शन कोर है उसके द्वारा इस अभ्यास का आयोजन किया गया है। इस अभ्यास का उद्देश्य ये है कि नई तकनीक का उपयोग करके सेना की पावर को बढ़ाया जाए, उसकी क्षमताओं में सुधार किया जाए। इस अभ्यास में 1800 सैनिक और 210 बख्तरबंद वाहन और विमान शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रबोवो सुबियांतो किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं? तो वह इंडोनेशिया देश के प्रेसिडेंट बने हैं और वह इंडोनेशिया के 8वें प्रेसिडेंट बने हैं। दोस्तों फरवरी में वहां पर इलेक्शन हुए थे राष्ट्रपति पद के लिए, तो उसमें 60% वोटें प्रबोवो सुबियांतो को प्राप्त हुई हैं और उन्होंने फरवरी में चुनाव जीत लिया था, अब उन्होंने राष्ट्रपति पद की शपथ ली है। ठीक है, तो वह आठवें राष्ट्रपति बन गए हैं। इंडोनेशिया में भी भारत की तरह ही राष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। इंडोनेशिया की बेसिक जानकारी डिस्कस करें तो राजधानी इसकी जकार्ता है और इसकी नई राजधानी बनेगी नुसंतारा। करेंसी है रुपया और राष्ट्रपति हैं प्रबोवो सुबियांतो। 1945 में यह नीदरलैंड से स्वतंत्र हुआ था और दे, इस देश में 100 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी हैं और सबसे प्रसिद्ध ज्वालामुखी है क्राकाटोआ और माउंट मेरापी। और यह दुनिया में सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश है। और दोस्तों यह दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह भी है जिसमें लगभग 17,500 द्वीप हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्थिक स्वतंत्रता रिपोर्ट 2024 के अनुसार पहले स्थान पर कौन सा देश है? आंसर हो जाएगा हांगकांग। तो अभी हाल ही में आर्थिक स्वतंत्रता रिपोर्ट को फ्रेजर इंस्टीट्यूट कनाडा के द्वारा जारी किया गया था। तो इसमें पहले स्थान पर कौन है? हांगकांग। दूसरे स्थान पर है सिंगापुर, तीसरे स्थान पर है स्विट्जरलैंड, चौथे स्थान पर है न्यूजीलैंड और पांचवें स्थान पर है अमेरिका। और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया 165 देशों में चौरासीवें स्थान पर है और अंतिम स्थान पर है वेनेजुएला। अगला क्वेश्चन है, 2024 का सखारोव पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा मारिया कोरिना मचाडो और एडमंडो गोंजालेज को। तो इन दोनों व्यक्तियों को 2024 का सखारोव पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों ये दोनों व्यक्ति वेनेजुएला से संबंधित हैं और वह वेनेजुएला के विपक्षी नेता हैं। तो यह लोग वेनेजुएला में लोकतंत्र की बहाली के लिए कार्य कर रहे हैं, सरकार से लड़ रहे हैं कि वेनेजुएला में लोकतंत्र स्थापित किया जाए। तो उनके इन्हीं कामों के लिए सखारोव पुरस्कार प्रदान किया गया है यूरोपीय यूनियन के द्वारा। इस पुरस्कार के अंतर्गत 50,000 यूरो की राशि भी प्रदान की जाएगी। दोस्तों सखारोव पुरस्कार उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जो विचारों की स्वतंत्रता के लिए काम करते हैं। इसके अलावा दोस्तों याद रखना है कि ये संस्थाओं को भी प्रदान किया जाता है। इसकी शुरुआत हुई थी 1988 में और पहला पुरस्कार प्रदान किया गया था नेल्सन मंडेला को। और इसके अलावा मलाला यूसुफजई और आंग सान सू की को भी यह पुरस्कार प्रदान किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, 21वीं पशुधन जनगणना का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किया है राजीव रंजन सिंह। तो केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री हैं राजीव रंजन सिंह। तो उनके द्वारा 25 अक्टूबर 2024 को 21वीं पशुधन जनगणना का उद्घाटन किया गया है, यानी कि अब पशुओं की भी जनगणना की जाएगी इस साल। तो इसमें 15 प्रजातियों को शामिल किया गया है। और आपको याद रखना है कि भारत की जो पहली पशुधन जनगणना है वह 1919-20 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल कॉपर एसोसिएशन में कौन सी भारतीय कंपनी शामिल हो गई है? आंसर हो जाएगा हिंडाल्को इंडस्ट्रीज। तो आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी है हिंडाल्को इंडस्ट्रीज, तो वो अभी हाल ही में इंटरनेशनल कॉपर एसोसिएशन में शामिल हो गई है, यानी उसकी मेंबर बन गई है। यह कंपनी कॉपर और एल्यूमिनियम का प्रोडक्शन करती है इंटरनेशनल कॉपर एसोसिएशन का हेडक्वार्टर आपको याद रखना है, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन, अमेरिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिम्बेक्स 2024 अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच कहां शुरू हुआ है? आंसर हो जाएगा विशाखापत्तनम में। तो विशाखापत्तनम में सिम्बेक्स अभ्यास 2024 का आयोजन भारत और सिंगापुर के बीच में किया जा रहा है। सिम्बेक्स का फुल फॉर्म क्या है? Singapore India maritime bilateral exercise. दोस्तों, इस अभ्यास की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानबे में हुई थी और जब इसकी शुरुआत हुई थी तब यह अभ्यास लॉयन किंग अभ्यास के नाम से जाना जाता था। तो 2024 में इसका 31वां संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इस अभ्यास की शुरुआत 23 अक्टूबर 2024 को हुई है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने विदेशी अस्थायी कर्मचारियों के लिए भर्ती के नियम सख्त कर दिए हैं? आंसर हो जाएगा कनाडा। तो दोस्तों, कनाडा ने कनाडा फर्स्ट की नीति को अपनाया है। तो अब कनाडा में कर्मचारियों की भर्ती में सबसे पहले कनाडा के लोगों को प्राथमिकता दी जाएगी, फिर इसके बाद जो वहां पर विदेशी और अस्थायी कर्मचारी रहते हैं उनको प्राथमिकता दी जाएगी। कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। जस्टिन ट्रूडो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। कैनेडियन डॉलर यहाँ की करेंसी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा देश है दुनिया का कनाडा, और इस देश की सबसे लंबी कोस्ट लाइन है यानी तट रेखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस देश में किया गया है? आंसर हो जाएगा रूस में। तो रूस में 22 से 24 अक्टूबर 2024 तक कजान शहर में सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। इसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, मिस्र, इथियोपिया, ईरान और संयुक्त अरब अमीरात के प्रतिनिधि शामिल हुए थे। आमंत्रित देश के रूप में सऊदी अरब, थाईलैंड और वियतनाम को शामिल किया गया था। इसकी थीम थी न्याय संगत वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को बढ़ावा देना। इसमें कौन-कौन से लीडर शामिल हुए थे? तो रूस की तरफ से व्लादिमीर पुतिन, भारत की तरफ से नरेंद्र मोदी जी, चाइना की तरफ से प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, इसके अलावा साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा और इजिप्ट के president Abdel Fattah al Sisi, Ethiopia के पीएम अबी अहमद और इसके अलावा ईरान के प्रेसिडेंट मसूद पेजेश्कियान और यूनाइटेड अरब अमीरात के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान शामिल हुए थे। और जो ब्राजील के प्रेसिडेंट हैं लूला दा सिल्वा, वो वर्चुअली रूप से इसमें शामिल हुए थे। ब्रिक्स की स्थापना 2006 में हुई थी। 2010 में इसमें दक्षिण अफ्रीका शामिल हुआ था। पहला सम्मेलन जून 2009 में रूस के एकातेरिनबर्ग में हुआ था। दोस्तों, इसके 9 मेंबर हैं, जिसमें ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, मिस्र, इथियोपिया, ईरान और यूएई शामिल हैं। 2014 में ब्रिक्स देशों के द्वारा एक बैंक का निर्माण किया गया था जिसका नाम था new development bank. Next question है, कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 में निम्न में से किस खेल को बाहर किया गया है? आंसर हो जाएगा क्रिकेट, हॉकी, बैडमिंटन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी।
2026 में स्कॉटलैंड के ग्लासगो में कॉमनवेल्थ गेम्स आयोजित किए जाने थे, तो उसमें से कुछ खेल बाहर किए गए हैं, जिसमें badminton, shooting, cricket, hockey, squash, table tennis, कुश्ती, triathlon, rugby seven S, diving, beach volleyball और आर्चरी, इन सभी को बाहर किया गया है। तो अब 2026 के कॉमनवेल्थ गेम्स में 10 इवेंट आयोजित किए जाएंगे। वो इवेंट कौन-कौन है? Athletics, swimming, artistic gymnastic, track cycling, netball, weight lifting, boxing, judo, bouts और बास्केटबॉल। तो ये खेल आयोजित किए जाएंगे। 2026 के लिए कुछ गेम्स भी शामिल किए गए हैं, जैसे athletics, para athletics, swimming, para swimming, artistic gymnastic, track cycling, para track cycling, netball, boxing, judo, bowls और पैरा बॉल्स। इसके अलावा weight lifting, para power lifting, three into three basketball और three into three wheel chair basketball. तो ये खेल शामिल किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 के अनुसार सबसे अधिक गरीब किस देश में रहते हैं? तो ये रहते हैं भारत में। तो अभी हाल ही में वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 को ऑक्सफोर्ड गरीबी और मानव विकास पहल और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी के द्वारा जारी किया गया है। इसकी थीम थी संघर्ष के बीच गरीबी। 112 देश इसमें शामिल किए गए थे और जिसमें निम्न आय वाले देश शामिल थे 21, निम्न मध्यम आय वाले देश थे 47, उच्च मध्यम आय वाले देश थे 40 और उच्च आय वाले देश हैं 4। गरीबों की जो कुल संख्या है पूरे विश्व में वो बताई गई है इस रिपोर्ट में 1.1 बिलियन। और सबसे अधिक गरीब हैं भारत में 234 मिलियन, पाकिस्तान में 93 मिलियन, इथियोपिया में 86 मिलियन, नाइजीरिया में 84 मिलियन और कॉन्गो लोकतांत्रिक गणराज्य में 66 मिलियन। तो जो 1.1 बिलियन गरीब लोग हैं उनमें से लगभग 48% लोग इन पांच देशों में रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्विफ्ट परियोजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो असम राज्य में यह प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत असम में एक सौ उनतीस मैदानी अर्धभूमियों को पुनर्जीवित किया जाएगा। इसके अलावा मछली उत्पादन को भी बढ़ावा दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार जी सेवन रक्षा मंत्रियों की बैठक किस देश में आयोजित की गई है? तो यह इटली देश में आयोजित की गई है। तो इटली के नेपल्स नामक स्थान पर इसका आयोजन किया गया था और इटली के रक्षा मंत्री के द्वारा इस बैठक की अध्यक्षता की गई थी। तो अभी हाल ही में इजराइल के द्वारा हमास के प्रमुख याहा सिनवार के मारने का दावा किया गया है। इस दावे के बाद जी सेवन की बैठक आयोजित की गई है। तो दोस्तों 1975 में जी सेवन की स्थापना की गई थी, तो तब से लेकर अब तक एक भी बार रक्षा मंत्रियों की बैठक आयोजित नहीं की गई है, लेकिन इस बार रक्षा मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई है। तो इसमें जो जी सेवन के मेंबर हैं वो शामिल हुए थे। इसके अलावा नाटो, यूरोपीय यूनियन और यूक्रेन के रक्षा मंत्री भी इसमें शामिल हुए थे। जी सेवन में कौन-कौन से देश हैं इस बात को आप याद रखिएगा, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और अमेरिका।
और 2024 में जी सेवन की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है? इटली कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? आंसर हो जाएगा इजिप्ट। तो अभी हाल ही में इजिप्ट को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, लुओंग कुओंग किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं? आंसर हो जाएगा वियतनाम। तो वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं लुओंग कुओंग। उन्होंने टो लैम का स्थान लिया है और वह 2026 तक प्रेसिडेंट रहेंगे। वियतनाम की बात करें तो हनोई इसकी कैपिटल है, डोंग करेंसी है, प्रधानमंत्री हैं फाम मिन चिन और यह दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित एक कंट्री है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन यानी कि कॉप 16 किस देश में शुरू हुआ है या किस देश में आयोजित किया गया है? आंसर हो जाएगा कोलंबिया। तो कोलंबिया देश में संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन का आयोजन किया गया था और यहाँ पर कॉप की बात हुई है तो इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच करतारपुर कॉरिडोर समझौते को 2029 तक बढ़ाया गया है? आंसर हो जाएगा पाकिस्तान। तो 2019 में भारत और पाकिस्तान के बीच में करतारपुर कॉरिडोर पर समझौता हुआ था, तो अब इस समझौते को 2029 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। यानी कि जो पाकिस्तान में करतारपुर साहिब है, ठीक है, जो कि गुरु नानक देव जी से संबंधित है, तो वहाँ के लिए ये समझौता है जिसमें भारत के जो श्रद्धालु हैं वो वहाँ पर जाते हैं और सूर्य अस्त होने से पहले इंडिया वापस आते हैं। अगला क्वेश्चन है, 24वीं राष्ट्रीय पैरा तैराकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता है कर्नाटक ने। आपको याद रखना है कि यह चैंपियनशिप जो है वो गोवा में आयोजित की गई है। महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर रहा है और फिर इसके बाद तीसरे स्थान पर राजस्थान रहा है। अगला क्वेश्चन है, ब्रिक्स में कितने पार्टनर देश जोड़े गए हैं? तो ब्रिक्स में अभी हाल ही में तेरह पार्टनर देश जोड़े गए हैं। तो वो पार्टनर देश कौन-कौन है? Malaysia, Algeria, Belarus, Bolivia, Cuba, Indonesia, Kazakhstan, Nigeria, Thailand, तुर्की, युगांडा, उज्बेकिस्तान और वियतनाम। तो ये तेरह पार्टनर देश इसमें शामिल किए गए हैं। बाकी जानकारी हम ब्रिक्स के बारे में पहले जान चुके हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाली टीम कौन बनी है? तो अभी हाल ही में जिम्बाब्वे टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाली टीम बन गई है। दोस्तों, जिम्बाब्वे ने गाम्बिया के खिलाफ 20 ओवर में चार विकेट खोकर के 344 रन बनाए थे, जो कि अब तक का टी ट्वेंटी में सबसे बड़ा स्कोर है। इसके अलावा जिम्बाब्वे ने यह मैच 290 रनों से भी जीता था। तो इस प्रकार से यह टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे बड़ी जीत है। तो ये सारे रिकॉर्ड बने हैं अभी हाल। अगला क्वेश्चन है, नसीम अल बहर नौसैनिक अभ्यास का आयोजन भारत और ओमान के बीच कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन गोवा में किया गया है। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये बन गया कि नसीम अल बहर अभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? तो यह भारत और ओमान के बीच होता है। 2024 में इसका आयोजन 13 से 18 अक्टूबर तक गोवा के तट पर किया गया है। इसमें भारत की तरफ से आईएनएस त्रिकंद ने हिस्सा लिया था। यह अभ्यास भारत और ओमान के बीच उन्नीस से किया जा रहा है। क्वेश्चन है, भारतीय चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में अभ्युदय जिंदल भारतीय चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष बने हैं। भारतीय चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात करें तो यह देश के सबसे पुराने व्यापार संघों में से एक है। 1925 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय है कोलकाता में। अगला क्वेश्चन है, चक्रवाती तूफान दाना ने भारत के किस राज्य को प्रभावित किया है? तो इसने ओडिशा राज्य को प्रभावित किया है। आपको याद रखना है कि इस तूफान का नाम दाना कतर देश ने दिया है, जिसका मतलब होता है उदारता। दलित उपकोटा लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो वो बना है हरियाणा। तो हरियाणा ने अभी हाल ही में दलित उपकोटा लागू किया है। तो इसमें अनुसूचित जातियों को वंचित अनुसूचित जातियों और अन्य अनुसूचित जातियों में वर्गीकृत किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उड़ान योजना को कितने वर्षों के लिए बढ़ाया गया है? तो अभी हाल ही में उड़ान योजना को 10 वर्षों के लिए बढ़ाया गया है। उड़ान योजना कब शुरू की गई थी? 2016 में की गई थी। तो इस योजना के माध्यम से लोगों को सस्ती हवाई यात्रा करवाई जाती है और इसके अलावा नए एयरपोर्ट्स का भी निर्माण किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई थी। 193 इसके मेंबर हैं। रूसी, अंग्रेजी, फ्रेंच, अरबी, चीनी और स्पेनिश इसकी लैंग्वेज हैं। एंटोनियो गुटेरस इसके महासचिव हैं। मुख्यालय है न्यूयॉर्क में और इसका उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा। अगला क्वेश्चन है, दीपिका कुमारी ने तीरंदाजी विश्व कप फाइनल 2024 में कौन सा मेडल जीता है? तो उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। और ये जो तीरंदाजी विश्व कप का फाइनल है 2024 का, इसका आयोजन मैक्सिको में किया गया था। ठीक है, तो इसमें भारत की तीरंदाज दीपिका कुमारी ने सिल्वर मेडल जीता। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। आपको बताना है लुओंग क्वांग किस देश के राष्ट्रपति बने हैं। जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, Studykar के ऐप को आप इंस्टॉल कर लें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको Ebook वगैरह मिल जाएगी, इसके अलावा पीडीएफ, नोट, टेस्ट पास मिल जाएगा। तो भारत में जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम आयोजित किए जाते हैं उन सभी के लिए टेस्ट पास आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको 3000 से अधिक टेस्ट मिल जाएंगे। सितंबर 2024 के Current Affairs की Ebook हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में ऐप पर मिलेगी। सितंबर तक की Ebook आपको, यानी जनवरी से सितंबर तक की Ebook आपको ऐप पर मिल जाएगी। यहाँ इसमें 500 एमसीक्यूज भी इंक्लूड किए गए हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। Ebook वाले सेक्शन पर आपको Current Affairs की Ebook के अलावा gk की Ebook भी मिल जाएगी, तो इनको भी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा Test Series वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपको daily current affairs का टेस्ट और मॉक टेस्ट मिल जाएगा।